हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। सो, थोड़े दिनों के बाद ये क्लास लग रही है, अब डेली आपको कॉन्टिन्यूस वे में क्लासेस मिलती रहेगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हमारा फिफ्थ क्लास है। तकरीबन टेन टू फिफ्टीन क्लासेस में मैथ्स का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। उसके बाद हम इसके क्वेश्चन ही लगाएंगे। ओके, तो आज जो हम आपके पास टॉपिक लेकर आए हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लास फाइव तो आज का है सिंपल इंटरेस्ट, वर्क, इन चीज़ों के ऊपर हम थोड़ा सा स्टडी करेंगे। तो चलिए आपको होम स्क्रीन के ऊपर लेके चलते हैं, कंफर्म कर लेते हैं। ओके, होम स्क्रीन आपको विजिबल है, रिकॉर्डिंग भी सही से, ऑडियो वीडियो को कंफर्म करना पड़ता है, अदरवाइज स्क्रीन विजिबल नहीं होती। तो चलिए compound interest and simple interest को आज हम स्टडी करेंगे। अब देखिए इंटरेस्ट यानी नॉर्मल भाषा में अगर आप हिंदी में पढ़े हैं तो जिसे कहते हैं ब्याज हमारे पास, यानी अगर आप बैंक में, क्योंकि बैंक से रिलेटेड टर्म है, अगर आप बैंक में मान लीजिए सौ रुपये जमा करवा रहे हैं, क्योंकि इंटरेस्ट तो बैंक में ही लगेगा, या किसी से आप उधार ले रहे हैं फिर भी उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता है तो वो आपको देना पड़ेगा, अदरवाइज बैंक आपको देता है। तो हमारे पास जो इंटरेस्ट लगता है बैंक में वो दो टाइप में लगेगा, ये तो सिंपल में लगेगा यानी जिसे साधारण ब्याज कहते हैं, या आपके पास कंपाउंड इंटरेस्ट लगेगा जिसे चक्रवर्ती ब्याज हमारे पास कहते हैं। अब देखिए जो सिंपल इंटरेस्ट है उसमें होता क्या है, जैसे मान लीजिए आपने दस रुपये बैंक में जमा करवाए, अब हर साल उसमें लगता है टेन परसेंट इंटरेस्ट लगता है। क्लियर? जब टेन परसेंट इंटरेस्ट लगेगा इट मीन हंड्रेड का टेन परसेंट यानी प्लस टेन, इट मीन क्या हो जाएगा आपके पास से वन वन जीरो यानी एक सौ दस रुपये, दस परसेंट लगाना। अब जब दूसरे सा, दूसरा साल लगेगा तो इसी में ही आपके पास टेन जुड़ेंगे और ये वन ट्वेंटी बन जाएगा, यानी हर साल दस परसेंट लगेगा एक्चुअल अमाउंट के ऊपर जो आपने जमा करवाया था। जो आप जमा करवाते हैं उसे कहते हैं हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट। क्या कहते हैं उसे? प्रिंसिपल। क्लियर, जिसे पी के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। और जो ये फाइनल में आपके पास बना ना वन ट्वेंटी, इसे कहते हैं अमाउंट। क्लियर, यानी जो लास्ट में यानी अमाउंट क्या हो गया आपके पास, अमाउंट आपके पास बनता है प्रिंसिपल प्लस जो आपके पास इंटरेस्ट लगाओ, सिंपल या कंपाउंड जो भी होगा दोनों के लिए सेम फार्मूला है। यानी अमाउंट क्या होता है आपके पास, जो प्रिंसिपल है और जो आपका इंटरेस्ट लगा है। क्लियर, ये होता है सिंपल इंटरेस्ट निकालने के लिए आपके पास formula principal into rate into time upon hundred, ये होता है for in case of simple interest. Okay, उसके बाद कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करें तो कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला होता है amount is equal to P bracket okay one plus R upon hundred raise to power T. Clear, ये होता है सिंपल इंटरेस्ट का principal into rate into time upon hundred, और ये आपके पास होता है अमाउंट का formula, amount is equal to, क्योंकि जब आप कंपाउंड इंटरेस्ट निकालते हो तो आपके पास एक्चुअल अमाउंट निकलता है। वहीं पे जब हम सिंपल इंटरेस्ट निकालते हैं तो हमारे पास क्या होता है वहां पे, यानी इंटरेस्ट की वैल्यू निकलती है। जैसे जैसे हम आगे करेंगे आपको क्लियर होता रहेगा। क्लियर, हमेशा याद रखिए टोटल अमाउंट कब बनता है, जब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट आपस में मिलता है। प्रिंसिपल क्या होता है, जो हमने बैंक में जमा करवाया है, और इंटरेस्ट क्या होता है, जो उसके ऊपर ब्याज लगा है। चलिए ये हो गया।
अब कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करें, पहले हमने क्या देखा कि आपके पास क्या था, सौ रुपये जमा करवाए प्लस उसमें टेन परसेंट इंटरेस्ट लगा तो वो एक सौ दस बन गए। ओके, अब कंपाउंड में क्या होगा, कंपाउंड में फर्स्ट ईयर का सेम केस रहता है। अगर एक साल के लिए निकालना है तो सिंपल निकालो चाहे कंपाउंड, सेम रहेगा। मगर दूसरे साल में सिंपल के सिंपल में क्या हुआ था कि इसी के अंदर टेन और जुड़ गए थे, मगर कंपाउंड में क्या होता है कि अब इसके ऊपर लगेगा, क्योंकि अब क्या है टोटल अमाउंट ये बन गया, तो जो अमाउंट है वो सेकंड ईयर में प्रिंसिपल बन जाता है, यानी इसका यानी ग्यारह रुपये, यानी आपके पास ग्यारह रुपये लगेंगे तो नेक्स्ट में कितना बन गया वन ट्वेंटी वन। सिंपल में बना था एक सौ बीस और कंपाउंड में बन गया एक सौ इक्कीस, यानी कंपाउंड इंटरेस्ट में ज़्यादा ब्याज लगता है और इसकी वैल्यू यानी आपका प्रिंसिपल अमाउंट बार बार चेंज होता रहता है। ओके, यानी आपको ज़्यादा बेनिफिट होता है कंपाउंड इंटरेस्ट में as compare to simple interest. Okay, तो ये चीज़ें मैंने बताई, इनको नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी के ऊपर। अब थोड़ा इसको डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट ही राइट है, तो सिंपल के साथ साथ कंपाउंड को भी देखेंगे, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि चक्रवृद्धि ब्याज से भी क्वेश्चंस बनते हैं। ओके, तो मैंने क्या कहा यहाँ पे, आपके पास सिंपल इंटरेस्ट सम जो है वो प्रिंसिपल के बराबर होता है, पर एनम कुछ टर्म है जो कि यहाँ पे रिपीट होते हैं, तो पर एनम को कहते हैं वन ईयर, पर एनम यानी हर साल आपके पास जो आपके पास अमाउंट है वो आपके पास बनता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट के साथ। अब प्रिंसिपल जो भी आपके पास इंटरेस्ट है वो दो टाइप में लगता है, एक तो लगता है सिंपल में जिसका फार्मूला ये रहा, एक लगता है आपके पास कंपाउंड में जिसका फार्मूला होता है amount is equal to principal one plus rate upon hundred raise to power T. Clear हो गए फार्मूले क्लियर। अब जो क्वेश्चन मैं करूंगा वो यहाँ पे सिंपल में राइट है, इसको हम दोनों तरीके से देखेंगे। ओके, हम इसको सिंपल में भी देखेंगे और कंपाउंड में भी देखेंगे। फॉर्मूले मैंने बता दिए। पहला क्या है, find the simple interest on rupees four zero zero for five year at six percent. आपके पास क्या दिया गया है यहाँ पे, आपको निकालना है सिंपल इंटरेस्ट। किसका सिंपल इंटरेस्ट ऑन रुपीज फोर हंड्रेड, यानी चार सौ रुपये के ऊपर आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। अब सिंपल इंटरेस्ट तो फॉर्मूला आपको पता है, principal into rate into time upon hundred हमारे पास होता है। प्रिंसिपल कितना है, जो एक्चुअल अमाउंट है, यानी फोर जीरो जीरो इंटू टाइम कितना है फाइव और रेट कितना है सिक्स अपॉन हंड्रेड। ये तो चलिए सीधा हो गया आपके पास छः पंजे तीस और ये एक सौ बीस रुपीज। यानी अगर आपके पास कितना सिंपल इंटरेस्ट लगा इतना, तो अमाउंट कितना बन गया आपके पास है, amount is equal to principal plus interest था, यानी 400 प्लस 120 इज इक्वल टू कितना बन गया आपके पास पाँच सौ बीस रुपये। ओके, यानी पाँच सौ बीस रुपये बन गए। अगर मैं इसको एज ए कंपाउंड इंटरेस्ट की फॉर्म में निकालूं तो फॉर्मूला क्या था, amount is equal to principal one plus rate upon hundred raise to power T, यही था। अब देखिए इसका थोड़ा सा अलग सिस्टम होता है। ये क्या आएगा मेरे पास, प्रिंसिपल कितना है इसका फोर जीरो जीरो इसका प्रिंसिपल है, वन प्लस रेट कितना है मेरे पास इसका सिक्स परसेंट अपॉन हंड्रेड और टाइम पीरियड कितना है फाइव, ये हो गया। अब देखो इसको किस तरह से ओपन करेंगे, फोर जीरो जीरो, यहाँ पे क्या होता है एलसीएम आएगा इसका, तो ये वन जीरो सिक्स अपॉन हंड्रेड बनेगा, क्लियर, और इंटू फाइव आपके पास हो गया, रेज टू पावर फाइव, क्योंकि यहाँ से हंड्रेड देन ये क्लियर हो जाएगा। अब इसको आप यहाँ से कैंसिल कर सकते हो। जब मैं इसको कैंसिल करूँगा तो कितना बनेगा, टू के साथ कर दीजिए, यहाँ पे फाइव आ जाएगा, यहाँ पे मेरे पास थ्री आ जाएगा। इसको अगर मैं करूँगा तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा मेरे पास, सॉरी फिफ्टी आ जाएगा यहाँ पे, ओके। टू के साथ किया ना तो ये फिफ्टी आ गया, फिफ्टी थ्री आ गया। इस तरह से आप इसको यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये कितना बन गया आपके पास यहाँ पे फोर जीरो जीरो ब्रैकेट में कितना आ गया आपके पास fifty three upon hundred, sorry fifty upon fifty आपके पास बन गया रेज टू पावर फाइव। अब इसको क्या करना है, अब देखो इसको तो फिफ्टी थ्री कर नहीं सकते आप क्योंकि ये काफ़ी बड़ा अमाउंट है हमारे पास, ओके। या तो आप इसको पूरा कर सकते थे या इस तरह से। तो अब क्या करना है, इसको ओपन करेंगे। इसको मैं यहाँ से मिटा देता हूँ, आई होप कि ये आपको पता लग गया होगा, क्योंकि यहाँ पे फिर जगह नहीं बचेगी, ओके। यहाँ तक हम आगे फिफ्टी थ्री अपॉन फिफ्टी है, कितने हमारे पास फोर जीरो जीरो, अंदर क्या बच गया था वन जीरो सिक्स आ गया था upon hundred raise to power five. इसको हमने यहाँ से कैंसिल कर दिया था। देखिए जाएगा तो टू के साथ ही, या यस टू के साथ ही जाएगा आपके पास, या ऊपर करूँ तो ये डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा, तो डेसिमल की कैलकुलेशन करना मुश्किल हो जाएगा। तो इसको इस तरह कर दीजिए, फिफ्टी थ्री अपॉन फिफ्टी टू के साथ किया एंड फोर जीरो जीरो। अब देखिए कितनी बार है, पांच बार है आपके पास, तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको fifty three upon fifty into fifty three upon fifty into fifty three upon fifty into fifty three upon fifty लिख सकते हैं ना इस तरह से, हाँ लिख सकते हैं। तो जब आप इसको इस तरह से लिखोगे तो यहाँ से करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। देन जितनी भी टर्म्स हैं इनको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मगर तो ये काफ़ी लंबा हो गया, ओके, तो करना तो पड़ेगा। तो जैसे आप इन सभी को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे आपके पास फिफ्टी थ्री इंटू फोर तो आपके पास टू वन टू आएगा, into fifty three into fifty three into fifty three, ये हो गया था मेरे पास वन टू थ्री फोर, ओके। अभी तो मैं डायरेक्ट कर देता हूँ इनको, लेकिन जब आप इसको, क्योंकि काफ़ी लंबा अमाउंट जा रहा है मेरे पास, क्लियर, तो तकरीबन one six seven two seven eight one nine seven two, ये काफ़ी लंबा अमाउंट हो गया, इसलिए क्योंकि ये मैंने सिंपल को कन्वर्ट किया था। देन नीचे था मेरे पास five into five twenty five into fifty into fifty into fifty, तो ये भी काफ़ी लंबा हो गया नीचे इसका three one two five triple zero. तो जब इसको डिवाइड करूंगा तो इसका अमाउंट ज़्यादा ही आएगा, one six seven two seven eight one nine seven two. ये मैं सिर्फ तरीका बता रहा हूँ, ओके, इतना लंबी कैलकुलेशन कभी नहीं आती एग्जाम में, वो एकदम इजी वाले आते हैं।
ओके, तो जब इसको डिवाइड करूंगा ना तो मेरे पास तकरीबन 1535.290 बनेगा ये, यानी तकरीबन 535.2 रुपीस। तो देख लीजिए पहले कितना बना था, 520 बना था, अब मेरे पास 535, तो कंपाउंड में ज़्यादा लगा, यानी हर साल आपका जो प्रिंसिपल है वो इसमें चेंज होता रहता है, इसीलिए क्या होता है इसमें जो एक्चुअल अमाउंट है वो ऑलवेज आपके पास ज़्यादा आता है। ठीक है, मैंने तरीका बताया आपको, बाकी किसी भी तरह हो सकता है। आपसे देखिए एग्जाम में रेट पूछा जा सकता है, टाइम पूछा जा सकता है, प्रिंसिपल पूछा जा सकता है। अभी हम हर तरह के क्वेश्चंस करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट है मेरे पास अ सम ऑफ रुपीज, आपके पास सम है was lent out at simple interest, अब इसको लिया गया है सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर, at the cost sorry and at the end of one year eight month. अब क्या हो गया आपके पास, टाइम पीरियड थोड़ा सा चेंज हो गया, अब एक साल और आठ महीने हो गए। ओके, वन ईयर तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो, अब आठ महीने को क्या लिख सकते हो, एट बाई ट्वेल्व मंथ में तो कन्वर्ट करना, तो आपके पास क्या हो सकता है ये two by three, two by three हो जाएगा ना आपके पास, यानी वन टू बाई थ्री, और इसको पूरा करूं मैं तो फाइव अपॉन थ्री ईयर्स, ये कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि डायरेक्ट सॉल्व नहीं होगा, तो फाइव अपॉन थ्री ईयर्स हो जाएगा। क्या कहता है, the total amount was five hundred, जो टोटल अमाउंट था वो था फाइव हंड्रेड, आपको रेट पर सेंट निकालना है। ओके, देखिए प्रिंसिपल दिया गया है आपके पास four six eight point seven five, time period आपके पास गिवन है वन ईयर एट मंथ, यानी फाइव अपॉन थ्री ईयर्स हमारे पास प्रेजेंट है। इंटरेस्ट आपके पास लग चुका है, यानी ये क्या है, अमाउंट है, अमाउंट आपके पास गिवन है यहाँ पे five zero zero, sorry five hundred. तो मैंने क्या कहा, अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है। तो जब प्रिंसिपल इस साइड आएगा तो क्या होगा, इंटरेस्ट क्या बनेगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यानी आपके पास जो इंटरेस्ट लगा वो था थर्टी वन पॉइंट टू फाइव। तो मैं इसको इंटरेस्ट अब ये कितने परसेंट के ऊपर लगा है वो निकालना है मुझे, तो रेट परसेंट क्या आएगा, principal into rate into time, rate निकालना है ना, तो बस ये सभी वैल्यू इस साइड आ जाएगी, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट तो आ गया मेरे पास थर्टी वन, तो थर्टी वन इसको इस तरह सॉल्व करेंगे, ये ऊपर चला जाएगा आपके पास, देन लास्ट में फोर आएगा, यानी फोर परसेंट जो है आपके पास इसमें रेट लगा हुआ है। क्लियर। वही केस अगर मेरे पास सिंपल सॉरी कंपाउंड इंटरेस्ट में आ जाए तो इसको तो चलिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा यहाँ पे करना, इसको कर लेते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन में करेंगे, क्योंकि इसका क्या है कि इसका अपॉन में है और अपॉन में रेट निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसका रेट फोर आएगा, लेकिन आ जाएगा ये भी, मगर यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होगी, लेकिन इसमें भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए, आपके पास गिवन क्या है, principal one plus rate upon hundred यही है, एंड टाइम, क्लियर, यही है ना मेरे पास। जब ये मेरे पास यहाँ पे है तो इसको क्या करूँगा मैं, अब।
अब मुझे वैल्यूज कौन से, प्रिंसिपल गिवन है 468.75 गिवन है, एंड और क्या है मेरे पास गिवन, अगर आप यहाँ पे आ, देखेंगे तो मेरे पास इंटरेस्ट गिवन है 31.25 इंटरेस्ट गिवन है, यही है ना मेरे पास इंटरेस्ट गिवन है। सॉरी, यहाँ पे जब बात करें प्रिंसिपल की, यहाँ पे आता है अमाउंट मेरे पास, जो एक्चुअल अमाउंट होता है, अमाउंट फार्मूला होता है ना, तो यहाँ पे अमाउंट आता है, ये याद रखिएगा, फार्मूला होता है amount is equal to principal plus, ये हो गया वन प्लस रेट अपॉन हंड्रेड, यही होगा वन प्लस रेट, और टाइम कितना है मेरे पास यहाँ पे, टाइम में मुझे चेंज करना पड़ेगा, यह फाइव अपॉन थ्री मेरे पास यहाँ पे रेट था, क्लियर, यही था ना यहाँ पे, यस फाइव अपॉन थ्री। अब क्या होगा आपके पास, इस वैल्यू को इधर लेके आइए, five zero zero upon four six eight point seven five आ गया। जब पॉइंट को मैं यहाँ से हटाऊंगा तो क्या होगा, दो जीरो यहाँ पे लग जाएगी ऊपर, ये हो गया is equal to one plus R upon hundred raise to power five upon three, clear, ये सॉल्व हो गया मेरे पास। अब अगर मैं इसको एलसीएम लेके पूरे को सॉल्व करूंगा तो ये तो आर के साथ जुड़ेगा ही नहीं, हंड्रेड अलग रह जाएगा ना यहाँ पे। तो मैं क्या करूंगा, पहले इसका यहाँ से जो है, यहाँ से इसका स्क्वायर रूट निकाल लेंगे, ओके क्लियर। तो जब इसका हम यहाँ से स्क्वायर रूट निकालेंगे, हमें चेक करना है कि वो अप्रोक्सीमेटली इसी के बराबर आपके पास आए। ओके, तो यहाँ से क्या होगा, जब कंपाउंड इंटरेस्ट में निकालेंगे तो ये इस साइड आ जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा क्या है कि आ, मैंने अभी आपको बताया कि इसमें थोड़ा सा इशू आएगा क्योंकि आ, ये प्रॉपर इसका क्वेश्चन नहीं है, तो ये थोड़ा सा परली तरफ हो जाएगा। ओके, इसीलिए जो नेक्स्ट मैं प्रॉपर क्वेश्चन लेके आऊँगा आपके लिए, तब ये सॉल्व हो जाएगा। यहाँ से क्या है कि अब इसका ज़रूरी नहीं कि परफेक्टली बने, बनेगा ये फाइव अपॉन थ्री के अकॉर्डिंग ही, यानी आप जो टाइम पीरियड यानी फोर के आसपास आपके पास सॉल्व करके इसका आंसर आएगा। ओके, वन मिनट दीजिए, आपके लिए एक परफेक्ट क्वेश्चन ढूंढते हैं जहाँ से आप ईजिली इसको कर पाएँ।
मैक्सिमम यहाँ पे आपके पास अमाउंट, रेट, इन्हीं से रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ये बेसिक सा है, तो जो भी मेन चीज़ें यहाँ पे आपके पास आएगी वो आपके पास यही होगी। ओके, चलिए नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। आपके पास एक और क्वेश्चन है यहाँ पे। वैसे तो मैंने फाइल ये सेंड कर दी है ऐप में, तो वहाँ से आप इनको कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि ये सेम है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतने ही आपसे ये सॉल्व होंगे और उतना ही आपके लिए सही रहेगा। ओके, बाकी ये सिंपल सी कैलकुलेशन है, मैंने पहले ही आपको कैलकुलेशन सारी करवा दी है। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, लेंट सिक्स हंड्रेड टू बी, यानी ए जो है उसने क्या किया, बी से सिक्स हंड्रेड लिए for two year and receive और together rupees ninety for both as interest. Find the rate of interest, simple interest being calculated. यानी क्या है आपके पास यहाँ पे रुपीज़ सिक्स हंड्रेड जो है फॉर टू ईयर्स के लिए लिए गए हैं। ओके, सॉरी दो साल तक लिए गए हैं, यानी बारह सौ रुपये for one year. Okay, and rupees one fifty for four year के लिए लिए गए हैं आपके पास। इट मीन्स आपके पास six hundred rupees for one year. Okay, and interest लगा है उसमें रुपीज़ नाइन्टी का, तो रेट क्या बनेगा, देखिए सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगाया गया है डायरेक्टली। ओके, नेक्स्ट है आपके पास the sum of money double itself in ten year. आपके पास क्या है, कोई मनी है जो कि खुद को डबल कर देती है दस साल में, तो आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। At simple interest what is the rate, rate find करना है आपको कि उसमें कितना रेट हमारे पास लगा होगा। तो रेट कैसे आएगा, लेट सम भी कितना होगा आपके पास हंड्रेड, आफ्टर टेन ईयर, दस साल के बाद क्या हो गया, ये आपके पास टू हंड्रेड बन गई, तो इंटरेस्ट कितना लगा उसमें, स्पेशली हंड्रेड लगा, इट मीन्स आपके पास ये टेन परसेंट हो गया। क्लियर। तो आज सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चंस को स्टडी कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, कल हम आ, इसमें क्वेश्चंस करेंगे। ओके, बाकी टाइम, वर्क, एनर्जी, टाइम से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आगे, तो इनको करने का भी फायदा नहीं है क्योंकि ये भी थोड़ा डीप कॉन्सेप्ट है। तो अभी सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चंस को कीजिए, कल हम इसी में आपके पास कंपाउंड इंटरेस्ट को ऐड करेंगे ताकि आपको ये बेनिफिशियल रहे। ओके, ज़्यादा लोड नहीं देंगे आपके ऊपर अभी सिर्फ आप, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है परफेक्ट, तो कंपाउंड इंटरेस्ट से रिगार्डिंग क्वेश्चन कल हम स्टडी करेंगे आपके पास, तो वहाँ से ये आपको परफेक्टली क्लियर हो जाएंगे। ओके, बाकी अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आएंगे जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। अभी सिर्फ थ्योरी के ऊपर मैंने दो फॉर्मूले आपको बता दिए कौन कौन से यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपके पास। एक तो हो गया सिंपल इंटरेस्ट का जो यहाँ पे रहा, ओके, एक हो गया आपके पास यहाँ पे अमाउंट का फार्मूला फॉर ये रहा।
ये किसके लिए है? फॉर अमाउंट आता है यहाँ पे, ऐसा मत सोचिए interest, amount is equal to principal compound के लिए। और यहाँ पे जो आपके पास अमाउंट है वो होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट के साथ। ओके, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आपसे पूछी जाती है, एक अमाउंट पूछा जा सकता है, प्रिंसिपल आपसे पूछा जा सकता है, रेट आपसे पूछा जा सकता है एंड टाइम। क्लियर, क्योंकि ये यही चीज़ें हैं आपके पास, या इंटरेस्ट भी पूछा जा सकता है। यानी पांच चीज़ें होती है जो कि एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है। कौन कौन सी? ये तो अमाउंट पूछा जाएगा, ये तो प्रिंसिपल पूछी, ये अमाउंट क्या है जो कि प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट करके आता है। ये तो प्रिंसिपल पूछा जाएगा जो कि अमाउंट होता है जो आपने बैंक में जमा करवाया है। रेट होता है कि उसके ऊपर कितना ब्याज बैंक आपको दे रहा है। टाइम होता है कि कितने टाइम तक आपने उसको बैंक में रखा है, और इंटरेस्ट होता है कि कितना बना, जो प्रिंसिपल है उसका कितना बन रहा है आपके पास ब्याज। क्लियर, ये पांच चीजें हैं। तो आज सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट से रिगार्डिंग क्वेश्चन कीजिए। ओके, बाकी क्वेश्चंस करूंगा मैं आपको सेंड, जो कि आपको काफी बेनिफिशियल होंगे। क्लियर, सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.